जय गुरुदेव। आज गुरुजी का बर्थडे है और गुरुजी बोलते हैं मेरे बर्थडे तुम सबका बर्थडे, तो happy birthday to all of you. आज मुझे बोलना था, आ, सोचा कि सबके सामने कुछ बोली दूं। वो बात है कि कभी-कभी, कभी-कभी क्यों बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन होती है गुरुजी के, गुरुजी को करते हैं कि गुरुजी काला जादू क्या होती है, और गुरुजी बोलते हैं ओम नमः शिवाय चैंटिंग करो, मेडिटेशन करो, ध्यान करो। तो इस बारे में थोड़ा सा मैं बताऊंगी। मैं नहीं बोलूंगी कि ऐसे कुछ नहीं होता है, होता है, क्योंकि मेरे जिंदगी में एक समय ऐसे गई, मुझे फील हुआ कि ऐसे कुछ नेगेटिव एनर्जी मेरे अंदर आ रही है, जा रही है। हाँ, तो मैं भटकी बहुत इधर उधर, कहाँ से मुझे रिलीफ मिलेगा, मैं दौड़ी। पहले तो मैं चाह रही थी कि मैं खुद कैसे इससे निकलूं। निकलते गई एक बार, फिर दोबारा लगा बार किया किसी ने, फिर दोबारा निकला, फिर दोबारा किसी ने बार किया, ऐसे फील होता गया। और फिर मैं दोबारा करते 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 फिर लगा कि इन लोगों को जो भी कर रहे हैं इनका, इनको खत्म करना है। वो क्रोध आ गया था, गुस्सा आ गया था कि कौन कर रहा है, जो भी है हमारा जिंदगी का, जीवन का कर्म है, पिछले जन्म का कर्म है, जो भी है। लेकिन जब आपको समझ आती है कि आप कुछ तकलीफ से जूझ रहे हो तो लगता है ना कि इससे कैसे निकले। तो ऐसे ही एक बार, अ, इसी साल, पिछले साल की बात है, एडवांस कोर्स की, तो मेरी तबीयत बहुत खराब हुई लास्ट डे। तो मैं दौड़ी बेंगलोर आश्रम, और लॉकडाउन चल रहा था, रहने की बंदोबस्त नहीं थी, जो भी है, मतलब एडवांस कोर्स करके गई थी तो वहाँ पे रह भी नहीं सकती, क्योंकि कोर्स करो तो रह सकते हो, क्वारंटाइन भी हो जाती है, जो भी है। तो अचानक मेरे मन में जो था बहुत ज़्यादा डर हावी हो रहा था, बहुत ही खतरनाक डर। और वो डर ऐसा था कि मुझे बेड रीडिंग कर दी थी, बट पता नहीं मैंने गुरुजी का नाम लेके दौड़ी। फिर मुझे मिला यूट्यूब ढूंढ रही थी तो मुझे बैच फ्लावर की मिली। बैच फ्लावर के बारे में पता चला। फ़ोन नंबर लेके दिखा रही ये तो गुरु स्टोरी का दिग्विजय भैया है। कांटेक्ट करी, फिर कोर्स करना शुरू की। पहले बेसिक कोर्स लेवल वन की, बहुत कुछ पता चला, फिर भैया से मिली भी हूँ, मेडिसिन लिया, लेते गई लेते गई, फिर दिल्ली वापस आई, फिर लेवल टू किया, बहुत कुछ जानने लगी, बहुत कुछ। फिर एक बात मेरी समझ में ये आई कि दुनिया में जो हो रहा है होने दो, लेकिन अंदर की डर, चिंता, परेशानी, ये आप, हम बोल रहे हैं कि हमने गुरुजी को दे दिया दे दिया दे दिया के बाद भी अगर मन में संशय है, लग रहा है नहीं इससे हम जूझ नहीं पा रहे हैं, करेंगे तो वो मेडिटेशन ही करेंगे, जो करना है वो मेडिटेशन ही करेंगे, लेकिन मेडिटेशन में बैठने के लिए भी जो हिम्मत चाहिए है, शांत मन, थोड़ा सा बैठने की इच्छा, वो सारी चीज बैच फ्लावर करती है। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत ही सुंदर मतलब चीज है। होम्योपैथी जैसे ही मेडिसिन है। और जो कुछ भी आपकी तकलीफ है, चाहे डर बोलो, चाहे आपकी हेट्रेड बोलो, चाहे आपको कोई भी काम जो कर चुके हो आपको, उससे आप निकल नहीं पा रहे हो, गिल्ट फील हो रहा है, पुराना चीजों में अटके हुए हो, हर एक एक चीज का यहीं पे सोल्यूशन है। बहुत ही सुंदर। और भैया ने तो इतने बढ़िया, इतने सुंदर तरीके से सिखाए, इतने सहज में, बहुत ही सहज में। तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि अगर लगता है आपको कि ऐसे कोई शक्ति आपको परेशान कर रहे हैं, आप ठीक से बैठ नहीं पा रहे हो, ठीक से सो सो नहीं पा रहे हो और काम भी नहीं कर पा रहे हो, खतरनाक हालत हो रही है आपकी, तो आप जरूर बैच फ्लावर रेमेडीज जो है उसको लीजिए, उसका कोर्स करिए। बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर है।
पता नहीं क्यों आज मुझे लगा कि नहीं बताना ज़रूरी है, क्योंकि जो भी हम सेवा में आते हैं हमारा यही होता है ना कि जो भी हम खाए हैं, हमें अनुभव अच्छे लगते हैं तो हम उसको बांटना चाहते हैं ना। अगर फैमिली में ही होता है ना, एक माँ वही बांटना चाहते हैं जिनको टेस्ट लगता है, तो वो चाहते हैं कि वो बच्चे भी खाए। तो ऐसे ही सोचो कि मुझे बहुत अच्छा लगा और काफ़ी टाइम मैं काफ़ी बार सभी का क्वेश्चन सुनती हूँ, गुरुजी से करते हैं, तो मैं बताती हूँ बहुत ही सुंदर है। करो आप कोर्स करो, नहीं तो जो भी कोर्स करते हैं, किए हुए हैं, थेरापिस्ट है, उनसे मेडिसिन लो, अपना प्रॉब्लम बता के उनसे मेडिसिन लो। अंत में जाके तो एक ही जगह पे जाना है, मेडिटेशन पे बैठना है, आंखें बंद करना है। लेकिन अगर आप आंखें नहीं बंद कर पा रहे हो, हजार कोशिश के बावजूद भी, ये आपको काम देगा। और आज की छोटा सा भेंट मेरी गुरुजी को मेरे तरफ से। तुम पुकार लो, तुम्हारा इंतजार है, तुम पुकार लो। नमस्ते, जय गुरुदेव। सब खुश रहिए, मस्ती में रहिए। बाय।